बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? आज हम बनाएंगे pineapple cake और बहुत ही मज़ेदार बनेगा। तो चले आए बनाते हैं pineapple cake. मैंने एट टेबल स्पून मैदा ले लिया है और eight table spoon icing sugar ले लिए है और वन टीस्पून मैंने ले लिया है baking powder, half teaspoon vanilla essence है, चार अदद अंडे हैं और ये एक मैंने टैंक का साशे ले लिया है। देखिए ये जो मैंने आठ टेबल स्पून मैदा लिया था, इसके अंदर वन टीस्पून हम बेकिंग पाउडर शामिल करेंगे। देखिए ये मैंने केक का सांचे ले लिया है। फिर हम इसको ना ज़रा ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और फिर हम इस पर ज़रा मैदे की डस्ट डाल देंगे। देखिए अब इस तरह हम करके सांचे को एक तरफ रख देंगे। देखिए मैंने एक पतीला ले लिया, इसके अंदर मैंने पत्थर गर्म होने के लिए रख दी हैं। इसकी बेकिंग ज़बरदस्त होती है और बहुत बेस्ट होती है। अगर आप चाहें तो आप स्टैंड भी रख सकते हैं, लेकिन इसकी बेकिंग सबसे अच्छी होती है। देखिए ये जो मैंने मैदा लिया था, इसके अंदर वन टीस्पून बेकिंग पाउडर डाला था। हम इसको अच्छा सा छान के एक तरफ रख देंगे। आप चाहें तो दो दफ़ा भी छान सकते हैं, ठीक है। इस देखिए हमने मैदा तो छान लिया है बेकिंग पाउडर के साथ। अब हम चार अदद अंडे ले लेंगे। अंडे को हमें इस तरह तोड़ना है कि जर्दी अलग होनी चाहिए और सफ़ेदी अलग होनी चाहिए। हम सफ़ेदी अलग करेंगे और जर्दी अलग करेंगे और चारों अंडों को इसी तरह तोड़ लेंगे। देखें बिल्कुल जर्दी नहीं जानी चाहिए। देखें इस तरह हमें बिल्कुल चारों अंडों को अलग अलग करना है, जर्दी और सफ़ेदी। देखिए हमारी सफ़ेदी भी अलग हो गई है और जर्दी भी अलग हो गई है। अब हमें बहुत अच्छा सा बीट करना है और इतना अच्छा करना है कि इसका फॉर्म बन जाए, ठीक है। और ये देखिए वन टीस्पून जो मैंने, हाफ़ टी स्पून जो मैंने वनीला एसेंस दिया लिया था वो भी हम इसके अंदर शामिल करके और इस तरह बहुत ज़बरदस्त सा बीट करना है कि फॉर्म की शक्ल इख्तियार कर ले। ये देखिए मैंने कितना अच्छा बीट किया है और देखिए कितना अच्छा फॉर्म सा बन गया है और एक ही डायरेक्शन में इसको बीट करना है, ठीक है। अब सफ़ेदी तकरीबन हो चुकी है। अब हम करेंगे जर्दी। अब जर्दी को भी इसी तरह बीट करना है। देखिए अब हम जर्दी को भी बीट करेंगे। जर्दी को इतना ज़्यादा नहीं करना जितना हमने सफ़ेदी को किया है। बस अब इसके अंदर हम आइसिंग शुगर डाल के तकरीबन दो से तीन मिनट बीट करेंगे। देखिए इसको मैंने दो से तीन मिनट बीट किया है। अब हम ये जर्दी जो है सफ़ेदी के अंदर शामिल करके तकरीबन पाँच मिनट और बीट करेंगे। ये जर्दी को भी हम इसके अंदर शामिल कर देंगे और पाँच मिनट अब हम मज़ीद हमें इसको करना है बीट एक ही डायरेक्शन में। देखिए मैंने इसको पाँच मिनट बीट किया था और देखिए कितना अच्छा सा फॉर्म तैयार हो चुका है। अब हम इसके अंदर मैदा डालेंगे जो हमने छान के रखा है बेकिंग पाउडर के साथ।
ठीक है, अब हम ये इसके अंदर मैदा शामिल करेंगे और मैदा को, हाँ देखिए अब हम इसको मैदे को शामिल कर रहे हैं और किसी भी ना फ्लेट चम्मच से इसको फोल्ड करना है। आप चाहें तो हाथ की मदद से भी कर सकते हैं, हाथ से करेंगे तो और ज़्यादा अच्छा होगा। बस इसी तरह आप हाथों की मदद से भी फोल्ड कर सकते हैं या किसी भी इस, इस तरह के फ्लेट चम्मच से भी फोल्ड कर सकते हैं। तकरीबन दो से तीन मिनट। इसको मैंने तकरीबन दो से तीन मिनट तक मिक्स किया है। अब हम इसको सांचे में डाल देंगे। पूरा अच्छी तरह से ना आप निकाल लीजिएगा। देखिए मैंने सांचे में डाल दिया है, उसकी एयर निकाल लेंगे। अब हम इसको बेक करेंगे। देखिए अब हम इसको बेक करेंगे। ये पत्थर बहुत अच्छे गर्म हो चुके हैं। तकरीबन ये पाँच से सात मिनट में हमारा केक बहुत अच्छा बेक हो जाएगा। ये पाँच से सात मिनट में कितना अच्छा सा हमारा केक बेक हो चुका है। ठीक है, बस अब हम इसको निकाल लेंगे और बिल्कुल ठंडा होने के बाद फिर मैं बताऊंगी कि क्या करना है। देखिए ये हमारा केक बहुत ज़्यादा अच्छा सा ठंडा हो चुका है। अब हम कोई तेज़ छुरी लेंगे और इसको बीच में से काटेंगे। आप देख रहे होंगे हमारा केक कितना सॉफ्ट बना है। ठीक है, ये मैंने इसके दो पीस कर लिए, पहला पीस ये है और दूसरा पीस ये है। अब हम इसको पलट लेंगे केक को। देखें अब ये जो हमारा पहला पीस है केक का, हम इसको पलट लेंगे। और ये देखें ये मैंने जो टैंक का साशे लिया था ना, इसका देखिए मैंने एक गिलास शरबत बनाया है। मीठा हमें बहुत अच्छा रखना है। ठीक है, अब इस शरबत को हम चारों तरफ केक के फैला देंगे। चारों तरफ इसके कोनों पे भी आपको डालना है, इसके कोने सूखे ना हों, बिल्कुल अच्छी तरीके से इसको हमें डालना है। तकरीबन आधा सिरप हम इस पे डाल देंगे। देखिए मैंने दो कप क्रीम ली है और मैंने इसको घर में व्हिप किया है। आप चाहें तो बाहर से भी ले सकते हैं, यानी कि बेकरी से। ये तकरीबन आधी क्रीम लगेगी। और ये देखिए मैंने पाइनएप्पल ले लिए हैं और ये मैंने चॉकलेट चिप्स ले लिए हैं। ठीक है, अब हम इसके अंदर क्रीम लगाएंगे। देखें देखिए क्रीम हमने लगाई है, लेनी है और मैंने देखिए इस तरह लगाई है। चारों तरफ से आप इसको अच्छी तरीके से लगा लीजिएगा। आप चाहें तो थोड़ी और भी कम लगा सकते हैं, लेकिन इसमें ज़्यादा क्रीम अच्छी लगती है। अब हम देखिए मैंने ना हाफ़ केक में बहुत अच्छी सी क्रीम लगा दी। अब हम ये जो पाइनएप्पल के पीस हैं इसको रख देंगे। देखें इस तरह इसको सेटिंग से। अब हम इसके ऊपर ना थोड़े से चॉकलेट चिप्स भी डाल देंगे। आप अपने हिसाब से डाल लें। देखिए ये जो केक का दूसरा हिस्सा रह गया था, इस पे भी हमें बाकी बचा हुआ शरबत डालना है। बहुत अच्छा सा डालना है, किनारों पे बहुत ज़रूरी डालिएगा, ज़रूर डालिएगा, इसके किनारे सूखे नहीं रहने चाहिए। देखिए अच्छी तरीके से हमें ये शरबत इसके ऊपर डालना है।
देखिए जो केक का दूसरा हिस्सा था वो मैंने इसमें पलट दिया है और बाकी शरबत वो भी इसके ऊपर डाल देंगे। देखिए जिस तरह हमने पहले स्टेप पे लगाई इसी तरह हम दूसरे स्टेप पे अच्छी तरीके से क्रीम लगाएंगे चारों तरफ से और फिर पाइनएप्पल और चॉकलेट चिप्स जो बचे हुए हैं वो भी डाल देंगे। देखिए हमारा कितना मज़ेदार सा फ्रेश क्रीम का केक तैयार है, घर में साफ़ सुथरा।